प्यारे बच्चों नमस्कार। पिछले वीडियो लेक्चर्स में हमने त्रिभुजों की सर्वांग समता से संबंधित कुछ एक कसौटियाँ और नियम पढ़ लिए थे, जिसमें सबसे पहला जो नियम या अभिकृत था वो था भुजा कोण भुजा, और ये स्वयं सिद्ध नियम था, इसलिए इसे हम अभिकृत भी कहते हैं। भुजा कोण भुजा नियम। उसके बाद हमने पढ़ा कोण भुजा कोण, कोण भुजा कोण नियम, और कोण भुजा कोण नियम की एक एक्सटेंशन से थी कोण कोण भुजा सर्वांग समता नियम, यानी इसी नियम से हमने ये निकाला था। तो ये तीन नियम जो है हम पढ़ चुके हैं, लेकिन ध्यान रखना कि ए एस एस या एस एस ए नाम का कोई नियम नहीं होता। अब हम इसी कड़ी में आगे दो नियम और पढ़ेंगे। जैसे हम ये तीन नियम पढ़ चुके हैं त्रिभुजों की सर्वांग समता से संबंधित, ऐसे ही दो नियम हम इस लेक्चर में और पढ़ेंगे। अब देखो कि ये नियम है एस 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 सर्वांग समता नियम, भुजा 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 सर्वांग समता नियम, भुजा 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 सर्वांग समता नियम। अब जैसे मैंने पहले लेक्चर में बता दिया था, S for side, side means भुजा होती है। तो यदि हम जैसे यहाँ पर मैंने एक त्रिभुज ली है जिसकी भुजाएं चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर और सात दशमलव छः सेंटीमीटर है, तो इसी तरह की दूसरी त्रिभुज मैंने ले ली चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर, सात दशमलव छः सेंटीमीटर। अगर मैं इस त्रिभुज को कट करके इसके ऊपर रखूं या इसको कट करके इसके ऊपर रखूं तो एक दूसरे को पूरा पूरा ढक लेती है। तो इस एग्जाम्पल की तरह से आप और भी अपनी तरफ से कोई त्रिभुज जो है वो बना सकते हैं और उसी माप की दूसरी त्रिभुज भी बना सकते हैं। फिर आप देखेंगे कि ये दोनों त्रिभुज क्या होती है, सर्वांगसम होती है। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि यदि एक त्रिभुज की तीनों भुजाएँ, यदि एक त्रिभुज की तीनों भुजाएँ एक अन्य त्रिभुज की तीनों भुजाओं के बराबर हों तो ये दोनों त्रिभुज क्या होंगे? सर्वांगसम होंगे। इस बात को मैंने यहाँ लिख भी दिया है कि यदि एक त्रिभुज की तीनों भुजाएँ एक अन्य त्रिभुज की तीनों भुजाओं के बराबर हो तो दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं और इसे हम कहते हैं एस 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 सर्वांगसमता नियम। अब अगला जो सर्वांगसमता नियम है वो समकोण त्रिभुजों से संबंधित है। तो कहता है कि यदि हम ऐसी समकोण त्रिभुज बनाएं दो जिनके कर्ण बराबर हो और कोई एक भुजा बराबर हो, चाहे दोनों का आधार बराबर हो चाहे दोनों के लंब बराबर हो, तो कहने का अर्थ ये है कि समकोण त्रिभुज में देखिए, ये तो सिंपल सी बात आपको पता ही है कि एक कोण नब्बे डिग्री का होता है। कि यदि किसी एक समकोण त्रिभुज में कर्ण बराबर हो और एक अन्य भुजा बराबर हो तो अभी दोनों त्रिभुजें क्या होंगी? सर्वांगसम होगी। तो वेरिफिकेशन के लिए हम अलग अलग समकोण त्रिभुज बना सकते हैं जिनका कर्ण सेम हो और एक भुजा कोई भी आप बराबर कर दें और फिर उनको एक दूसरे के ऊपर रख के देखें तो ये दोनों समकोण त्रिभुजें आपको क्या मिलेगी? सर्वांगसम मिलेगी। तो यहाँ पर तो तीन क्राइटेरिया है, एक तो समकोण हो गया, एक कर्ण हो गया और एक कोई भी भुजा हो गई। समकोण को बोलते हैं राइट एंगल और कर्ण को बोलते हैं हाइपोटेन्यूज और एक भुजा भुजा हो गया साइड। देखो R for right angle, S for hypotenuse और एस फॉर साइड। तो इसे बोलते हैं हम आर एच एस सर्वांगसमता नियम। तो देखिए इसको मैंने यहाँ लिखा है कि दो समकोण त्रिभुजों में एक त्रिभुज का कर्ण और एक भुजा दूसरे त्रिभुज के कर्ण और एक भुजा के बराबर हो तो दोनों त्रिभुज क्या होते हैं? सर्वांगसम होते हैं। तो ये था आर एच एस सर्वांगसमता नियम। तो अभी अभी हमने दो नियम और पढ़े हैं, कौन कौन से? एस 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 सर्वांगसमता नियम और आर एच एस सर्वांगसमता नियम। तो कुल मिलाकर के हमारे पास अभी तक सर्वांगसम त्रिभुजों के पांच नियम हो चुके हैं। कौन कौन से? Side angle side, angle side angle, angle angle side, एक दो तीन चार और पाँच। इन इन तीनों पे हमने काफ़ी क्वेश्चन कर भी लिए हैं।
और इन पर आधारित और साथ में इनका भी प्रयोग होगा इस एक्सरसाइज के क्वेश्चन में। तो प्रश्नावली सात दशमलव तीन के प्रश्न हल करने से पहले, इससे पहले दो उदाहरण दिए हुए हैं, उदाहरण नंबर सात और आठ, उनको हम पहले हल करेंगे। तो पहले उदाहरण करने से सवाल करने आसान हो जाते हैं। आगे उदाहरण नंबर सात, ए बी एक रेखाखंड है तथा पी और क्यू इस रेखाखंड के विपरीत और इस प्रकार स्थित है कि इनमें से प्रत्येक ए और बी से समदूरस्थ है। दर्शाइए कि रेखा पी क्यू रेखाखंड ए बी पर ए बी का लंब समद्विभाजक है। कि देखिए यहाँ पर ए बी एक रेखाखंड दिया हुआ है आपको, पी और क्यू दो विपरीत और बिंदु दिए हुए हैं, पी और क्यू दोनों ए और बी से समदूरस्थ हैं, यानी पी की ए से दूरी और पी की बी से दूरी बराबर है। इसी तरह से क्यू की भी ए और बी से दूरी यहाँ जो है वो क्या है, बराबर है, यानी ए क्यू और बी क्यू बराबर है। अब हमें सिद्ध ये करना है कि रेखा पी क्यू जो है वो ए बी का लंब समद्विभाजक है। लंब समद्विभाजक का अर्थ है कि ये दोनों कोण हमें नब्बे डिग्री सिद्ध करने होंगे, ये कोण भी नब्बे डिग्री और ये कोण भी नब्बे डिग्री। और समद्विभाजक भी सिद्ध करना तो ए सी बराबर बी सी हमें सिद्ध करना होगा। तो यहाँ पर इसका प्रूफ करते हैं हम कि हमें दिया क्या है कि यहाँ पर ए पी बराबर बी पी और ए ए क्यू बराबर बी क्यू दिया हुआ है। तो हम ये दो त्रिभुज देख लेते हैं, ए पी क्यू और बी पी क्यू। त्रिभुज ए पी क्यू तथा त्रिभुज बी पी क्यू में, अब इन दोनों त्रिभुजों में देखिए ए पी बराबर बी पी और ए क्यू बराबर बी क्यू और पी क्यू बराबर पी क्यू। तो देखिए ये ये दोनों दिए हैं और ये क्या है, उभयनिष्ठ भुजा है। तो देखिए भुजा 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 सर्वांगसमता नियम के अनुसार ये दोनों त्रिभुजें क्या होंगी, सर्वांगसम होगी। भुजा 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 सर्वांगसमता नियम से क्या होगा कि त्रिभुज A P Q A P Q सर्वांगसम होगी बी पी क्यू से। अब देखिए कि सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग बराबर होते हैं, इसलिए ये वाला कोण इस कोण के बराबर होगा। अब इस कोण का नाम क्या है? ए पी सी कह देते हैं, कोण ए पी सी, और इसका नाम बी पी सी। तो अब देखिए हम क्या करेंगे कि यहाँ पर एक तो ये कोण नब्बे डिग्री का सिद्ध करना है, ये कोण भी नब्बे डिग्री का सिद्ध करना है, ए सी बराबर बी सी सिद्ध करना है। तो ये कब सिद्ध हो सकता है कि यदि हम इन दोनों त्रिभुजों को सर्वांगसम सिद्ध कर दें तो हमारे दोनों काम ही चल जाएंगे। तो हम यहाँ पर ले लेते हैं कि त्रिभुज ए पी सी और बी पी सी, त्रिभुज ए पी सी तथा त्रिभुज बी पी सी में ये लिख के फिर ये लाइन लिखनी है कि यहाँ पर लिखें क्योंकि ये दोनों कोण बराबर क्यों हैं, क्योंकि ये दोनों बड़ी जो त्रिभुज अभी हमने की है, क्योंकि त्रिभुज ए पी क्यू सर्वांगसम है त्रिभुज बी पी क्यू के, या फिर इसको ऐसे लिख दें कि त्रिभुज ए पी क्यू सर्वांगसम त्रिभुज ए पी क्यू तथा त्रिभुज बी पी क्यू के संगत भाग। ठीक है, ये थोड़ा अच्छा लगता है ऐसा। तो इसके अलावा ए पी बराबर बी पी आपको दिया है और पी सी बराबर पी सी ये उभयनिष्ठ भुजा है दोनों त्रिभुजों में। अब देखिए भुजा कोण भुजा, भुजा कोण भुजा सर्वांगसमता नियम से, भुजा कोण भुजा सर्वांगसमता नियम से क्या होगा कि त्रिभुज ए पी सी सर्वांगसम है त्रिभुज बी पी सी। इसका मतलब ए सी बराबर बी सी होगा क्योंकि बाई सी पी सी टी।
अब सीपीसीटी से ये वाला कोण भी इस कोण के बराबर होगा कि अब हम लिखेंगे कि कोण PCA बराबर कोण PCB। क्यों? क्योंकि सर्वांगसम त्रिभुज क्या थी APC तथा BPC के संगत कोण या संगत भाग। तो अब ये दोनों बराबर हैं, लेकिन ये भी हमें पता है कि ये दोनों रैखिक युग्म है, तो इन दोनों का टोटल कितना होगा? 180। कोण PCA plus कोण PCB बराबर 180 डिग्री। तो PCA किसके बराबर? PCB के बराबर। तो यहाँ से वैल्यू रख देता हूँ, इसका मतलब PCB plus कोण PCB बराबर 180 डिग्री, और PCB plus PCB दो PCB बराबर 180 डिग्री। इसका मतलब कोण PC बराबर PCB बराबर एक सौ अस्सी बटे दो नब्बे डिग्री हो जाएगा। तो जब PCB नब्बे डिग्री हो गया तो PCA भी क्या हो जाएगा? नब्बे डिग्री। तो यहाँ से समीकरण एक से कि PCA भी क्या हो जाएगा? नब्बे डिग्री। तो यहाँ पर हमने कहा कि AC बराबर BC, अब क्योंकि AC बराबर BC तथा कोण PCA बराबर कोण PCB बराबर नब्बे डिग्री, इसलिए PQ रेखाखंड AB का लंब समद्विभाजक है। ओके, तो देखिए यहाँ सबसे पहले आप क्या करेंगे कि त्रिभुज APQ और त्रिभुज BPQ इन दोनों को सर्वांगसम सिद्ध करेंगे भुजा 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 सर्वांगसमता नियम से। उसके बाद CPCT से दोनों कोण बराबर हो जाएंगे और ये दोनों भुजा बराबर दी हुई है, ये उभयनिष्ठ भुजा होगी तो ये दोनों छोटी त्रिभुज जो है ये सर्वांगसम हो जाएगी। और ये सर्वांगसम होने के बाद CPCT से AC BC के बराबर हो जाएगी, ये कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा। ये दोनों रैखिक युग्म है तो इनका जोड़ 180 डिग्री है तो नब्बे नब्बे डिग्री के हो गए। तो इस तरह से ये दो चीज़ तो हमें सिद्ध करनी थी कि AC बराबर BC ये दोनों प्रत्येक नब्बे डिग्री का। तो इस तरह से PQ जो है AB पर का लंब समद्विभाजक हो जाता है।
अब आप इस वीडियो को पॉज करके नोट कर सकते हैं। उदाहरण नंबर आठ, बिंदु ए पर प्रतिच्छेद करने वाली दो रेखाओं एल और एम से समदूरस्थ एक बिंदु पी है। दर्शाइए कि रेखा ए पी दोनों रेखाओं के बीच के कोण को समद्विभाजित करती है। अब इस प्रॉब्लम का ये आकृति के माध्यम से समझते हैं कि यहाँ पर एल और एम दो रेखाएँ हैं और इन दोनों रेखाओं से समदूरस्थ एक बिंदु P है। समदूरस्थ का मतलब P का जो P का जो डिस्टेंस है, P की जो लंबवत दूरी है वो L से और M से बराबर है, यानी BP और CP बराबर है। और किसी बिंदु का किसी रेखा से अगर हमें दूरी मापनी हो तो हम क्या करते हैं, उस रेखा पर उस बिंदु से लंब गिराते हैं और लंब गिरा करके ही हम दूरी मापते हैं। तो जो लंब की लंबाई होती है वही उस बिंदु की रेखा से दूरी होती है, तो इसलिए BP बराबर CP हो गया और ये कोण B भी नब्बे डिग्री का हो गया, कोण C भी नब्बे डिग्री का हो गया। और ये भुजा ऊपर वाले त्रिभुज और नीचे वाले त्रिभुज में उभयनिष्ठ है ही। अब हमें सिद्ध ये करना है कि ये वाली जो रेखा है AP, ये इस कोण का समद्विभाजक अर्थात ये वाला कोण इस कोण के बराबर सिद्ध करना है। तो मैं समझा रहा हूँ, आप समझ ही गए होंगे कि अगर हम त्रिभुज ए बी पी और ए सी पी इन दोनों को सर्वांगसम सिद्ध कर दें तो ये सी पी सी टी द्वारा दोनों कोण बराबर हो जाएंगे। और सर्वांगसम तो सिद्ध हो ही पड़ी है, कैसे कि दोनों के एक एक भुजा बराबर है, एक एक कोण नब्बे डिग्री का है और ये उभयनिष्ठ भुजा है, तो कर्ण समकोण कर्ण और भुजा आर एच एस सर्वांगसमता नियम, आर एच एस सर्वांगसमता नियम से दोनों सर्वांगसम हो जाएगी। चलो अब आइए लिखते हैं इसको कि त्रिभुज ए पी ए बी पी, त्रिभुज ए बी पी तथा त्रिभुज ए सी पी में कोण बी बराबर कोण सी प्रत्येक नब्बे डिग्री ये आपको दिया है, और बी पी बराबर सी पी ये भी आपको दिया है, और ए पी बराबर ए पी ये क्या है, उभयनिष्ठ भुजा है।
अगर ये उभयनिष्ठ भुजा है तो हम यहाँ से समकोण कर्ण, समकोण भुजा कर्ण यानी आर एच एस सर्वांगसमता नियम से ये समकोण हो गया, ये ए पी कर्ण हो गया और ये भुजा हो गई। आर एच सर्वांगसमता नियम से ए पी बी त्रिभुज ए बी पी सर्वांगसम होगी ए सी पी के। ये ध्यान रखना, ए पी सी नहीं लिख देना आपने, वो तो मैंने जैसे आपको पहले लेक्चर में बता दिया था कि संगत शीर्ष आपने देखने हैं। यहाँ देखिए ए कॉमन है तो ये तो संगत होगा, इधर से हम बी की तरफ है नाइन्टी की तरफ चलेंगे, नाइन्टी बी है तो इधर भी नाइन्टी की तरफ चलेंगे, नाइन्टी पे से फिर तीसरा। तो ये दोनों त्रिभुज क्या होंगी, सर्वांगसम होगी। इसका मतलब ये वाला कोण इस कोण के बराबर होगा, इस कोण का नाम क्या है, बी ए पी। कोण बी ए पी बराबर कोण सी ए पी, ये वाला कोण। अब ये दोनों कोण बराबर हैं तो इसका मतलब ये क्यों बराबर है, क्योंकि सी पी सी टी द्वारा। अब ये दोनों कोण बराबर हो गए तो इसका मतलब ए पी जो है बी ए सी की, ए पी कोण बी ए सी का या बी ए सी को समद्विभाजित करती है। तो यहाँ पर सिंपल सी बात है कि इन दोनों त्रिभुजों को आर एच सर्वांगसमता नियम से आपने सर्वांगसम सिद्ध करना, तो ये दोनों कोण सी पी सी टी द्वारा बराबर हो जाएंगे और ये ए पी क्या होगी, कोण बी ए सी का समद्विभाजक होगी। तो हेंस प्रूव्ड। तो इसी के साथ ये लेक्चर हमारा समाप्त होता है। अगले लेक्चर में हम प्रश्नावली सात दशमलव तीन के प्रश्नों को हल करेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर भी करें। Thank you, have a nice day.